नमस्कार दोस्तों, पेनी स्टॉक के सीरीज में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज आप लोग देखने वाले दो कंपनी और दोनों कंपनी का मोमेंटम इतना भयंकर हुआ दोस्तों। वहीं दोस्तों इस दोनों कंपनियों का जो क्वार्टर रिजल्ट है, क्वार्टर थ्री का रिजल्ट जो है वो बहुत ही भयंकर आया है। सो दोस्तों बिना स्किप किए अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो हो सकता है आपको इन दो ही स्टॉक्स में से मल्टी बैगर स्टॉक्स मिलने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपनी है आपके सामने यहाँ पर प्राइस भी दिख रहा होगा और किस तरह से इसमें मोमेंटम हुआ है, क्या ये अपने मोमेंटम को आगे फॉलो कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। आप देख रहे हैं किस तरह से इसमें मोमेंटम हो रहा है दोस्तों, और ये मोमेंटम कहां तक जाएगा इसे हम लोग थोड़ा सा फंडामेंटल में देखेंगे। और जिस तरह से इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया दोस्तों, उस रिजल्ट से हमें ये लगता है कि अब ये प्राइस बनने वाला है रॉकेट और कहां तक का टारगेट देगा, इसके ऊपर फोकस करेंगे। उसके बाद से दोस्तों जो हमारी दूसरी कंपनी है, दूसरी कंपनी में अगर हम लोग थोड़ा सा इसमें ध्यान से देखने की कोशिश करें तो कहीं ना कहीं इसमें एक ब्रेकआउट हुआ था और ये वो प्राइस था जहां से ब्रेकआउट हुआ था। ब्रेकआउट होने के बाद से प्राइस ऊपर सस्टेन नहीं किया, सस्टेन न करने के बाद से आप यहाँ पर देखेंगे, अगर मैं चार्ट को थोड़ा सा छोटा करता हूँ आपके सामने तो थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ये मल्टी ईयर ब्रेकआउट यहाँ पर चार्ट हमें देखने के लिए मिल रहा है। तो ये price action, price action, price action और यहाँ पर प्राइस एक्शन, हालांकि ब्रेकआउट होने के बाद से जब ये नीचे आ गया, नीचे आने के बाद से जब इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया दोस्तों, और रिजल्ट इतना बम्पर आया है कि अब इसका प्राइस ऊपर निकलने वाला है। और प्रा, और प्राइस कितना दिख रहा है, बारह रुपये पैंसठ पैसा। तो दोस्तों इसको चार्ट पर एनालिसिस बाद में करेंगे, इसका टारगेट हम लोग बाद में देखेंगे, लेकिन सबसे पहले हमें कहाँ जाना है, एज यूजुअल फंडामेंटल। किसी भी स्टॉक में हमें बाई करना है तो हमें कहां पर जाना है, फंडामेंटल पे जाना है दोस्तों। तो आइए जो सबसे पहली कंपनी है इसके फंडामेंटल पे चलेंगे और फिर देखने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों कंपनी का सबसे पहला आप यहां पर नाम देखिए, सबसे पहले आप नाम देखिए, उसके बाद फिर कंपनी का काम देखेंगे। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपनी का यहां पर नाम निकल करके आता है वो है बाबा आर्ट। जी हाँ दोस्तों, बाबा आर्ट की बात करें तो अबाउट this company आप यहां पर पढ़ सकते हैं। Baba Art is engage in the business of motion picture, ठीक है, video tape, television programme production service. यहां तक आप इसको पढ़ लीजिए कि ये काम करती क्या है, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। सबसे पहले क्या करना है, कंपनी के फंडामेंटल पर आना है। तो फंडामेंटल पर आने के बाद सबसे पहले सबसे पहले कंपनी का, ठीक है, कंपनी का काम, उसके बाद से उसके बाद से फिर उसके फंडामेंटल पे बढ़ेंगे। तो धीरे धीरे बढ़ते हैं दोस्तों, जल्दी मत कीजिएगा, क्योंकि जल्दी जल्दी जल्दीबाजी में आप लोग बोलते हैं सर आपकी वीडियो बहुत बड़ी हो जाती है और मुझे छोटा बनाने में मज़ा नहीं आता, क्योंकि जो मुझे बताना होता है, जो मुझे समझाना होता है वो मैं समझा ही नहीं पाता हूँ। और जब मैं बड़ी वीडियो बनाता हूँ तो उसमें बहुत सारे कमेंट्स भी आते हैं, सर आप इतना बड़ी वीडियो बनाएंगे तो आपकी वीडियो को कोई देखेगा भी नहीं, फिर बहुत से लोगों ने तो यहाँ तक कि कमेंट किया कि हम अगर आप इस तरह से लर्निंग वाली वीडियो बनाएंगे और इतनी बड़ी बड़ी वीडियो बनाएंगे तो हम आपके जो है अनसब्सक्राइब कर देंगे, हमने आपको बहुत माना था सब। अरे यार, अगर मैं लर्निंग के लिए वीडियो बनाऊंगा तो छोटा पाँच दस मिनट में लर्निंग की वीडियो नहीं बन पाएगी। मुझे मुझे खुद ऐसा लगता है कि अगर पाँच दस मिनट में बताऊंगा कि एक टॉपिक को लेकर के आता हूँ तो भी पाँच दस मिनट में नहीं हो पाता है। मुझे एक स्टॉक के ऊपर अगर वीडियो बनाना हो तो डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे लग जाएंगे पूरा डिटेल में समझाने के लिए। लेकिन फिर भी दस स्टॉक को बनाता हूँ मात्र तीस से पैंतीस मिनट, कभी कभी तो चालीस मिनट लग जाता है, इतने में ही मैनेज करता हूँ। एक एक स्टॉक को अगर मैं फंडामेंटल समझाने जाऊँ तो एक डेढ़ घंटा से ऊपर लगेगा, लेकिन फिर भी मैं मैनेज करके समझाता हूँ। और वहाँ पर भी मुझे कमेंट आता है कि सर इतनी बड़ी वीडियो नहीं बनाओ, आपके सब्सक्राइबर ये हो जाएंगे वो हो जाएंगे, हम आप कौन सा क्या है यार। तो दोस्तों देखिए, जो लोग ऐसे कमेंट कर रहे हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप क्या करिए, फटाफट स्किप मार दीजिए, या यूट्यूब एक ऑप्शन देता है कि आप स्पीड जो होती है ना मेरी सुनने वाली स्पीड, उसको तेज कर दीजिए। अगर 20 मिनट की वीडियो है तो मात्र 5 मिनट में ही उसको सुन सकते हैं। तो यूट्यूब तो यहाँ तक भी आपको दे चुका है, है ना। स्पीड बढ़ा दीजिए, स्पीड बढ़ाएंगे आपको 15-20 मिनट की वीडियो मात्र 4-5 मिनट में सुन लेंगे तो उसमें क्या जाता है। लेकिन ऐसे कमेंट मत कीजिए क्योंकि पूरी की पूरी लर्निंग वीडियो होती है दोस्तों। तो आइए, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो ये यहाँ पर हम लोग देखने से पहले हम बात कर रहे थे क्वार्टर रिजल्ट। तो क्वार्टर रिजल्ट पे जैसे मैं क्लिक करूंगा तो हम यहाँ पर क्वार्टर रिजल्ट को समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों देखिएगा, इस कंपनी का जो सेल्स यहाँ पर दिख रहा है ना, आज तक का सबसे बड़ा इस कंपनी ने यहाँ पर सेल्स इस दिसंबर क्वार्टर में दिखाया हुआ है। आज तक का, आज तक का मतलब मार्च 2019 से लेकर कर लेकर के दिसंबर 2021 तक का अभी तक का सेल इसका 8.91 करोड़ आया है। उसके पहले इस कंपनी ने कभी भी इतना भयंकर रिजल्ट नहीं दिया था और इसी वजह से मैं आपके सामने इस कंपनी को लेकर के आया हूं। दोस्तों सबसे पहले समझिए कि अब हम अब हम लोग कहां पर आएंगे। अच्छा, बैलेंस शीट आपको बता दिया था। बैलेंस शीट का मतलब, बैलेंस शीट का मतलब समझाया था कि नहीं समझाया था? तो जिन लोगों ने भी बैलेंस शीट वाली वीडियो को देख लिए होंगे, उसमें एक स्टॉक के ऊपर बैलेंस शीट बता दिया कि किस तरह से बैलेंस शीट देखा जाता है, तो उन्हें अब तो मैं जैसे ही बैलेंस शीट पर लेकर के आया तो इसमें शेयर कैपिटल जैसे जैसे कम होगा वो लोग खुशी हो जाएंगे, वाह शेयर कैपिटल खुद कम हो रहा है, मतलब ये कंपनी भयंकर ऊपर की साइड में जाने वाली है। अब जिन लोगों को शेयर कैपिटल के बारे में नहीं मालूम होगा वो लोग कहेंगे अरे भाई शेयर कैपिटल कम हो रहा है मतलब कंपनी के लिए नुकसान है। लेकिन हम लोगों को पता है, अगर आपने वो मेरी वीडियो फॉलो किए होंगे, देखे होंगे पूरा बिना स्किप किए हुए, तो आप यहां पर खुश हो जाएंगे, बोलेंगे नहीं शेयर कैपिटल जब कम होगा तब प्रॉफिट जो है, तब कंपनी प्रॉफिट करेगी। तो यहां पर हम लोगों को सबसे पहला क्या मिल गया बैलेंस शीट में कि इसका शेयर कैपिटल कम हो रहा है। दोस्तों अभी भी देर नहीं हुआ है, प्रीवियस वाले वीडियो में जाइएगा और वहां पर लिखा हुआ है तो उसको एक बार जरूर देखिएगा। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम लोगों को क्या इसमें दूसरा क्या देखना है, दूसरा ये देखना है रिजर्व, कंपनी का रिजर्व क्या होना चाहिए, बढ़ना चाहिए। कंपनी का reserve year on year, quarter on quarter बढ़ना चाहिए। अब दोस्तों हम बात करें कि मार्च 2021 का जो इसका आ, क्या था रिजर्व था 14.13 करोड़ था। वहीं सितंबर 2021 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कितना दिख रहा है 15.75 जो डेटा हमारे पास है 2021 वाला, तो इसमें रिजर्व इस कंपनी का बढ़ा हुआ है। वहीं बोरोइंग की बात करें तो बोरोइंग आप देख रहे हैं किस तरह से, बोरोइंग मतलब क्या होता है, बोरोइंग मतलब कर्जा, उधारी, कर्जा या उधारी या लाइबिलिटीज, उसे क्या कहते हैं, बोरोइंग। तो शेयर कैपिटल में हमें क्या देखना है, बोरोइंग, इसको देखना है। अब बोरोइंग आप देखोगे तो चौदह, 2014 तक इसमें थोड़े बहुत कर्जे थे, लेकिन उसके बाद से इस कंपनी ने अपने कर्जे पूरे के पूरे उतार दिए। तो इन चारों, इन तीनों चीजों को अगर आप देखना सम, मतलब समझ गए तो आपको फंडामेंटल में, फंडामेंटल मतलब बहुत ही आप समझ लीजिए कि एक बेसिक समझ गए हैं, ठीक है। एडवांस तो आप फॉलो करते रहिए, धीरे धीरे आपको एडवांस तक लेकर के जाऊंगा। एक ही बार सारा चीज़ें अगर बता दूं तो कंफ्यूज हो जाओगे। अभी तो मुझे बहुत कुछ बताना है, intrinsic value, EPS, book value और, आ, और भी कुछ चीज़ें हैं, मैं देख करके वहाँ पर आपको अपडेट करूंगा। तो यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया कंपनी का बैलेंस शीट कितना तगड़ा, कितना ज़बरदस्त है, प्रॉफिट इस कंपनी में किस तरह से भयंकर बढ़ते ही चला जा रहा है। आप देख रहे हैं इस 2020 में, I mean 2021 में यहाँ पर देख रहे हैं, अब तक का मुझे ऐसा लगता है नहीं, आ, 2012 के बाद से अब तक का सबसे ज़्यादा इस कंपनी ने प्रॉफिट किया हुआ है। तो यहाँ तक हो गया। अब कंपनी का नाम आपको मालूम चली गया, बाबा आर्ट्स। अब दोस्तों हम, हम लोग आते हैं टेक्निकल एनालिसिस पे और टेक्निकल एनालिसिस पे समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो टेक्निकल एनालिसिस में अगर मैं अभी वीकली चार्ट पर ही मैं एनालिसिस करता हूँ, एक हफ्ते का ये चार्ट होता है दोस्तों, और एक हफ्ते के चार्ट में जिस तरह से बढ़ा हुआ है तो आपके सामने दिख रहा है ना, वन डे और वन मंथ के चार्ट पर आऊँ तो वन मंथ के चार्ट पर भी ऑलमोस्ट अच्छा ऑल टाइम हाई मैं यही देखने वाला था, ऑल टाइम हाई इस कंपनी ने कहाँ तक का बनाया हुआ है। तो अगर हम बात करें इस कंपनी के ऑल टाइम हाई की तो ऑलमोस्ट, अरे क्या हुआ भाई, हाँ इसे कम, इसे ये ये प्रॉब्लम होता है। मान लीजिए अब यहाँ पर मैं क्लिक किया, क्लिक करने के बाद से यहाँ पर, यहाँ पर ये आना चाहिए, नहीं आ रहा है, यही तो प्रॉब्लम होती है कभी-कभी। अब देखो अब क्लिक किया तो आया। तो सॉफ्टवेयर है दोस्तों, और रात का मैं एक्चुअली रात में वीडियो बना रहा हूँ तो इस वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। चलिए ये काम नहीं कर रहा है तो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ इसको। अरे काम ही नहीं कर रहा है भाई, चलो ठीक है यहाँ पर काम किया, ये ग्लिच है।
और हाँ तो ऑलमोस्ट अगर हम बात करें इस कंपनी के हाई की तो 51 बना करके आया था और 51 के बाद से दोस्तों देखेंगे तो ऑलमोस्ट ये ब्रेकआउट हो चुका है। ब्रेकआउट होने के बाद से अब सबसे पहले हम लोग टारगेट के ऊपर आते हैं। तो टारगेट इसमें एज अ स्विंग ट्रेडर हमें देखना है कि एज ए स्विंग जब क्वार्टर रिजल्ट बढ़िया आया है तो अगर ये बाई करने के लिए चांस देता है तो सबसे पहले हम लोगों को टारगेट कहाँ पर होगा, सबसे पहले हम लोगों को टारगेट यहाँ पर लगाना है चौबीस, चौबीस छः तीस दो बत्तीस। और अगर इसके बुक वैल्यू के हिसाब से देखा जाए तो बुक वैल्यू के हिसाब से थोड़ा सा महंगा है, तो इसे हम बहुत बड़े टारगेट तक नहीं जाएंगे। अराउंड इसका टारगेट स्विंग ट्रेड के लिए तीस रखेंगे, तीस प्लस रहेगा। लेकिन जैसे ही तीस आएगा तो हमें क्या करना है, इसमें कुछ प्रॉफिट बुक कर लेना है, उसके बाद से फिर कुछ होल्ड करके रखना है, ताकि अगर तीस के ऊपर जाता है तो नेक्स्ट टारगेट चौंतीस या हो सकता है जिस तरह से आज तक का इसने क्वार्टर रिजल्ट इतना पॉजिटिव में दिया है तो अपने ऑल टाइम हाई को भी तोड़ देगा। लेकिन हम उतने बड़े टारगेट के लिए नहीं जा रहे, हम एज ए स्विंग ट्रेड के लिए जा रहे हैं, तो इस कंपनी के ऊपर फोकस करिएगा। आइए दोस्तों अब हम अपने नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलेंगे और नेक्स्ट स्टॉक पे ऊपर जाने से पहले आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूंगा फ्रेंड्स कि प्लीज़ आप मेरे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन जरूर कीजिए, क्योंकि मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल करके रखा हुआ है। और यहाँ पर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है मेरा TELEGRAM CHANNEL फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं अपने लाइव लेवल्स देता हूँ और लाइव लेवल्स पे विश्वास मानिए दोस्तों, ऐसे ऐसे स्टॉक दिए जाते हैं जहाँ पर आप एकदम धूम मचा देंगे। देख रहे हैं, देख रहे हैं इसे, ये सीसीएल मतलब ये भी क्वार्टर रिजल्ट आया था, यहीं पर अपडेट किया था, आज के डेट में कितना भागा। तो इस तरह से बहुत सारे, इस तरह से हम लोगों को प्रॉफिट हुआ था, प्रॉफिट का ये सारा स्क्रीनशॉट यहाँ पर पड़ा हुआ है। अब दोस्तों हिंदुस्तान यूनिलीवर की बात करता हूँ तो हिंदुस्तान यूनिलीवर का मैंने यहाँ पर एक चार्ट शेयर किया हुआ था और चार्ट शेयर करने के बाद से हिंदुस्तान यूनिलीवर का जिस तरह से क्वार्टर रिजल्ट आया ना, इसके ऊपर फोकस रखिएगा, ये भी बनने वाला है रॉकेट। तो, अ, टेलीग्राम आशा करता हूँ कि लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल करके रखा हूँ, आपने ज्वाइन कर लिए। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट कंपनी के ऊपर और नेक्स्ट कंपनी का प्राइस आप मात्र यहाँ पर देख सकते हैं बारह रुपये पैंसठ है, बारह रुपये पैंसठ पैसा है। तो दोस्तों प्राइस के ऊपर मत जाइए, सबसे पहले तो आपको ये ध्यान देना है कि प्राइस के ऊपर नहीं जाना है, हमें आना है फंडामेंटल के ऊपर। अब इसमें हमें क्या दिख रहा है कि इस कंपनी ने मल्टी ईयर, मतलब अगर हम बात करें तो अगस्त 2020, 14 अगस्त 2020 के बाद से इस कंपनी ने यहां पर क्या किया था, ब्रेकआउट दिया था। अब ब्रेकआउट के बाद से ये कंपनी ऊपर सस्टेन नहीं की, धीरे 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 नीचे आई कंपनी। उसके बाद से जैसे यहाँ पर रुकी तो यहीं पर आ गया क्वार्टर थ्री का रिजल्ट। अब क्वार्टर थ्री का रिजल्ट इसे क्या बूस्ट देगा, क्या ये फिर से मल्टी ईयर को ब्रेकआउट करेगा, ब्रेकआउट करने के बाद इसका टारगेट कहाँ पर होगा ये हम लोग देखेंगे। तो इसके पहले हमें क्या करना है, किसी भी स्टॉक में घुसने से पहले हमें क्या करना है, फंडामेंटल पर आना है। तो फंडामेंटल पर हम लोग इस कंपनी का एक बार नाम देख लेते हैं और नाम ये आपके सामने है ओरिएंट टाइमेक्स लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, ओरिएंट टाइमेक्स लिमिटेड की अगर हम बात करें <coughs> माफ कीजिएगा फ्रेंड्स, बोलते बोलते गला। <coughs> तो यहाँ पर <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, तो यहाँ पर अगर हम बात करें इस कंपनी का बुक वैल्यू कितना है, बुक वैल्यू पच्चीस रुपया है। अब बुक वैल्यू पच्चीस रुपया छः, पच्चीस रुपया साठ पैसे, अराउंड साढ़े पच्चीस रुपया है दोस्तों। और इसका करंट प्राइस कितना चल रहा है, बारह रुपया छः पैसा। तो अगर ये कंपनी एक गुना, एक गुना भी अगर भागता है तो टारगेट कितना होना चाहिए, पचास रुपये होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? तो क्यों होगा, थोड़ा सा हम समझें। यहाँ पर आएंगे क्वार्टर रिजल्ट के ऊपर और क्वार्टर रिजल्ट पे हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो सेल्स हुआ है ना, यहाँ पर अब थोड़ा सा ये पार्ट को समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। इस पार्ट में हमें क्या समझने की कोशिश करना है कि जो दिसंबर वाला क्वार्टर आया है, इस क्वार्टर में आप देखेंगे तो इसका सेल्स कितना हुआ है, 4.92। तो अगर आपको नीचे के कॉलम्स को समझने नहीं आता है तो आप यहीं से वीडियो को स्किप कर सकते हो, मतलब वीडियो को स्किप कर जाओगे, या अगर आप एनालिसिस कर रहे हो तो आप यहीं से स्किप कर जाओगे, बोलोगे यार इसका तो सेल्स पिछले क्वार्टर से कम आया है तो हम इस कंपनी में क्यों और रिसर्च करने की कोशिश करें। नहीं दोस्तों, यही तो बात है। कई कंपनियां ऐसे होती हैं कि जिनका जो है सेल कम होता है लेकिन उनका प्रॉफिट पॉजिटिव में होता है। क्यों? रीजन समझिए कि मान लीजिए आप अगर किसी, मान लीजिए अगर, अ, अ, कोई सब्जी, सब्जी वाला सीजन, मतलब आलू गो, आलू हो गया, प्याज होगा, तो जब उसका सीजन हो, हो रहा होता है तो उस टाइम पे उसका प्राइस कितना होता है, उसका प्राइस बहुत कम होता है। लेकिन अगर आप उसको रख लो और रखने के बाद से जब उसका सीजन खत्म हो जाए तब उसी को आप अगर दस रुपये में बाई करके, दस रुपये किलो बाई करके रखे होंगे, तो जब उसका सीजन खत्म होगा, तो जब उसका सीजन खत्म होगा तो दोस्तों उसके बाद से क्या होगा, इस दस रुपये किलो के हिसाब से आप बाई किए होंगे और उस टाइम पे दस रुपये किलो के हिसाब से सेल भी हो रहा है। लेकिन जैसे सीजन खत्म होगा बीस रुपये में बिकेगा, तीस रुपये में बिकेगा, चालीस रुपये किलो, यहाँ तक कि हंड्रेड हंड्रेड रुपये किलो तक भी बिक जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें क्या कर-, देखना है कि इसमें सेल्स कम हुआ है, लेकिन यहाँ पर प्रॉफिट वाले कॉलम पर आइए दोस्तों, देर नहीं करना है। इस प्रॉफिट वाले कॉलम पर नेट प्रॉफिट दिखा आपको। अब नेट वाले प्रॉफिट में आप तो कहोगे कि सर ये तो माइनस में ही है, लेकिन माइनस में है तो पिछले क्वार्टर में माइनस वन पॉइंट थ्री थ्री का क्या था, वन पॉइंट थ्री थ्री का क्या था, लॉस था, माइनस वन पॉइंट थ्री थ्री का लॉस था। उसके बाद से इसमें क्या हुआ, माइनस वन पॉइंट टू थ्री का लॉस हुआ, मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पर ये पॉजिटिव हुआ है। तो इसका क्वार्टर रिजल्ट इसी को, इसीलिए मैंने बोला था क्वार्टर रिजल्ट इसका पॉजिटिव है। अब दोस्तों ये इस कंपनी को कहाँ पर बाई करना है, थोड़ा सा हम लोग चार्ट पर टेक्निकल एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। और जो हम लोग और कुछ चीज़ें देखती हैं, जैसे देखते हैं, जैसे प्लेजिंग है नहीं इस कंपनी में। रिजर्व की बात करें तो ज़बरदस्त रिजर्व 44.5 करोड़ का रिजर्व है। और डेप्थ की बात करें तो डेप्थ है नहीं, मतलब है 6.35, लेकिन फिर भी रिजर्व इस कंपनी के पास बहुत ज़्यादा है, तो इसे हम लोग एज ए डेप्थ फ्री कंपनी मान करके चल सकते हैं। और कहीं ना कहीं आरओसी और आरओई थोड़ा सा दम नहीं है, लेकिन जैसे जैसे कंपनी का प्राइस मोमेंटम ऊपर सेल होता चला जाएगा या प्राइस ऊपर जाएगा तो ये इसमें दोनों दोनों में इंप्रूवमेंट होते चले जाएंगे। वहीं फ्रेंड्स अगर हम बात करें इस कंपनी को वैल्यूएट करें 25 बुक वैल्यू और बुक वैल्यू के हिसाब से इस कंपनी का प्राइस अभी भी 25 के आधा नीचे है। अगर एटलीस्ट 25 पर भी आए तो भी एक बहुत तगड़ा प्रॉफिट हमें दे सकता है। यहाँ तक तो हम लोगों ने देख लिया, लेकिन उसके बाद से प्रमोटर होल्डिंग के स्टेक की बात करें तो प्रमोटर होल्डिंग स्टेक कितना है, प्रमोटर होल्डिंग के स्टेक का 28 है। अब दोस्तों 28 है तो क्या ये कंपनी में प्रमोटर का जो स्टेक है वो कम हो रहा है या बेसी हो रहा है? तो दोस्तों ये डेटा यहाँ पर देख लीजिए, डेटा हमारे पास 2019 मतलब इस वेबसाइट पर अवेलेबल है। तो स्टार्टिंग से ही इस कंपनी में प्रमोटर कितने हैं, प्रमोटर आप देख रहे हैं 28.08 है। वहीं अगर इस कंपनी में एफ की बात करें और डी की बात करें तो एकदम उन लोगों का विश्वास इस कंपनी के ऊपर बना हुआ है। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इस कंपनी में एफ और डी का इतना स्टेक है कि इस कंपनी को कहां तक लेकर के जाएंगे ये हमें सोचने वाली बात है। तो अब हम बिना देर की वो चार्ट के ऊपर आएंगे और थंबनेल पर मैं यही डालूंगा कि एफ और डी इस कंपनी में, मतलब देख लीजिएगा एक बार थंबनेल भी। तो आइए फ्रेंड्स अब हम आते हैं सीधा चार्ट के ऊपर और चार्ट पर हमें एक बार थोड़ा सा अगर सपोज इसमें हमने सब कुछ देख लिया, अगर सपोज हमें इसमें सौ रुपये अगर डालने हैं तो सबसे पहला यहाँ पर पड़ेगा पच्चीस रुपये हमको ऐड करने हैं। और जब ये ब्रेकआउट जो यहाँ पर रेजिस्टेंस में प्राइस एक्शन के ऊपर लगा करके रखा हूँ, जब इसके ऊपर जाएगा तब पच्चीस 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 करके इसमें डालना है। एक ही साथ कभी भी किसी भी स्टॉक में अपना पैसा डालने की गलती मत करिए, कभी भी, चाहे वो कितना भी स्ट्रांग क्यों ना हो। जहां पर आपने सुने होंगे कि जहां पर हम बाई करते हैं वहीं से स्टॉक नीचे आने लगता, वहीं से स्टॉक नीचे आने, तो हम करें तो करें क्या करें, अरे करें तो करें क्या करें। यहां पर अगर आपको सौ डालने हैं तो पच्चीस ही डालो ना, चली गई नीचे तो फिर यहां पर पच्चीस मारो एवरेज, और नीचे आई तो फिर पच्चीस मारो एवरेज, और नीचे आई तो फिर मारो पच्चीस एवरेज, इस तरह से करके सौ रुपया लगाओ ना, और जब नीचे से ऊपर जाएगी तब आपको प्रॉफिट मिलेगा।
और आपने एक ही लाइन पर आप, ये share market है दोस्तों, यहाँ पर कोई जज नहीं कर सकता कि एग्जैक्टली इसी प्राइस से ये प्राइस ऊपर जाएगा, कोई भी नहीं कर पाएगा, ठीक है। इसमें हमें सबसे पहले कंपनी का फंडामेंटल मालूम होना चाहिए। फंडामेंटल मालूम है तो जिस कंपनी में हम पैसा डालेंगे वहां पर हमें एटलीस्ट ये विश्वास रहता है कि कंपनी का सब कुछ बढ़िया है, अगर नीचे आ रहा है तो कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल इसे ऊपर जाना ही जाना है। वो विश्वास हमें फंडामेंटल दिलाता है। चार्ट के ऊपर तो अगर ये ऊपर जिन लोगों ने यहाँ पर बाई किए होंगे ब्रेकआउट समझ करके और ये सपोर्ट लगाए होंगे, सपोर्ट जब नीचे टूट गया तो उनका प्राण सूख जाएगा, बोलेंगे अरे भाई ये एक सपोर्ट था, सपोर्ट टूटना नहीं चाहिए था, सपोर्ट टूट गया अब तो मेरा पैसा डूब गया। इस तरह से होता है, समझ गए दोस्तों। तो चार्ट पर लाइन लगा करके उतने पैसे नहीं बनते हैं जितने फंडामेंटल समझने के बाद बनता है दोस्तों पैसे। फंडामेंटल से हमें वो विश्वास मिलता है। तो दोस्तों इसीलिए मैं फंडामेंटल पर बहुत ज़्यादा फोकस करता हूँ। कभी भी किसी भी कंपनी में अगर एंट्री करना है सबसे पहले फंडामेंटल, उसके बाद से बाकी कुछ। तो दोस्तों आ, <clears throat> सबसे पहले चलिए इसका टारगेट, एक छोटा सा टारगेट लगाते हैं और उस टारगेट के पास अगर ये पहुंचता है तो ऑलमोस्ट सबसे पहला जो हम लोग लगाएंगे 16.95 का लगाएंगे और जिस दिन यहाँ पर आएगा विश्वास मानिए फिर मैं इस वीडियो को लेकर के आऊँगा। तब तक के लिए विदा लेता हूं दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद फ्रेंड्स।